प्यारे बच्चों नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे YouTube चैनल में। तो आज के इस वीडियो में हम क्या देखने वाले हैं, तो यहाँ पर हम देखेंगे क्लास सिक्स geography यानी कि भूगोल का प्रश्न और उत्तर। ठीक है, कौन सा चैप्टर है, तो ये है आप लोगों का चैप्टर नंबर सिक्स यानी कि प्राकृतिक प्रदेश। इसी का स्वाध्याय हम लोग यहाँ पर देखने वाले हैं। तो चलिए फिर इस वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं। तो यहाँ पर देखिएगा, सबसे पहला सवाल आप लोगों के सामने ये रहा, प्रश्न नंबर एक। इसमें क्या लिखा है कि निम्न कथन ध्यान पूर्वक पढ़ो, यदि असत्य हो तो सुधार कर पुनः लिखो। यानी कि यहाँ पर ये जो कथन दिए गए हैं ना, इन्हें आपको अच्छे से पढ़ना है और फिर अगर ये सही है तो ठीक है, लेकिन अगर ये गलत है ना तो आपको यहाँ पर बताना है इसका सही स्टेटमेंट कि सही उत्तर इसका क्या होगा। ठीक है, आइए अब हम देखते हैं एक एक करके सारे यहाँ पे जो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं उनको। तो पहला स्टेटमेंट देखिएगा क्या दिया है, पश्चिम यूरोपीय जलवायु वाले प्रदेश में लोग सौम्य एवं गर्म जलवायु के कारण उत्साही नहीं होते हैं। क्या ये बात सही है? नहीं भाई, ये बात तो गलत है, राइट। अब इसका सही उत्तर क्या होगा, मतलब सही जवाब इसका क्या होगा, ये होगा कि पश्चिम यूरोप यूरोपीय क्षेत्र के सौम्य और गर्म जलवायु के कारण लोग क्या होते हैं, ये उत्साही, क्या बोला है कि उत्साही नहीं होते, ये तो गलत बात हो गई। वो ऊर्जावान होते हैं, परिश्रमी भी होते हैं और वो उत्साही भी होते हैं। आप लोगों ने ये पाठ में पढ़ा भी होगा, मैंने पहले से ही ये जो पाठ है ना प्राकृतिक प्रदेश, ये पढ़ाया हुआ है, तो आप लोग ना हमारे चैनल का जो प्लेलिस्ट है वहां पे जाकर के देख सकते हो उस वीडियो को। ठीक है, बाकी जो आपका अगला पार्ट है मिट्टी मतलब मृदा, वो भी मैंने कंप्लीट करवाया हुआ है। आइए आगे चलते हैं। अगला दिया है कि प्रेरीज प्रदेश को विश्व के गेहूं का भंडार कहा जाता है। क्या ये बात सही है? मतलब क्या ये बात सही है? बिल्कुल सही है, तो ये आपका सत्य हो जाएगा। देखो यहाँ पर क्या लिखा है प्यारे बच्चों, सत्य लिखा हुआ है। आगे बढ़ते हैं, अगला कथन देखिएगा क्या लिखा हुआ है कि भूमध्य सागरीय प्रदेश में वृक्षों के पत्ते कैसे होते हैं, चिकने होते हैं और कुछ वृक्षों की छाल मोटी होती है। वृक्षों के पानी का वाष्पीकरण अधिक होता है। क्या ऐसा होता है क्या ये सब कुछ? तो ये जो यहाँ पे कथन बोला गया है ये असत्य है। ठीक है, तो सत्य बात क्या है चलिए हम बताते हैं। तो देखो ये जो मेडिटेरियन क्षेत्र है, मेडिटेरियन मतलब यही भूमध्य सागरीय प्रदेश। ठीक है, ये देखो यहाँ पे इंग्लिश में लिख दिया है तो हम ना इसको ठीक कर लेते हैं। देखिए यहाँ पे आप क्या लिख सकते हो, ये जो मेडिटेरियन क्षेत्र है ये लिखा तो भी चलेगा क्योंकि इंग्लिश में इसको यही कहते हैं। बाकी आप इसके जगह पे ये भी लिख सकते हो कि भूमध्य सागरीय प्रदेश। ठीक है, तो इस क्षेत्र के जो पेड़ों की पत्तियां होती हैं उनमें क्या होता है प्यारे बच्चों, तेल होता है और छाल कैसी होती है, काफी मोटी होती है। ठीक है, इसीलिए वाष्पीकरण की दर कैसी होती है, कम होती है। यहाँ पर क्या बोला गया था कि छाल मोटी होती है तो इसी कारण वृक्षों के पानी का वाष्पीकरण अधिक होता है। नहीं भाई, वो तो कम होता है। ठीक है ना, तो ये इसका सही जवाब हो जाएगा। ये ये अधिक नहीं होता बल्कि क्या होता है, कम होता है। समझे कैसे करना है? ओके चलो आगे बढ़ते हैं।
अगला देखते हैं कि उष्ण मरुस्थलीय प्रदेश में ऊंट महत्वपूर्ण प्राणी है क्योंकि वह भोजन और पानी के सिवाय दीर्घ काल तक रह सकता है और यातायात के लिए भी उपयोगी होता है। बिल्कुल सही बात है, है ना। देखो हम जानते हैं कि जो ऊंट है बिना भोजन पानी के कई दिनों तक जीवित रह सकता है और वो यातायात के लिए भी तो उपयोग किया जाता है। अगर कहीं पे किसी को जाना है तो वो ऊँट की पीठ पे बैठ करके जा सकते हैं उसकी सवारी करके, है ना। तो यहाँ पे सही उत्तर क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों, सत्य। मतलब ये आपका जो कथन दिया गया है ये बिल्कुल सही, हंड्रेड परसेंट राइट है। आओ आगे बढ़ते हैं। अगला यहाँ पर दिया है कि बाघ सिंह जैसे मांसाहारी प्राणी विषुवत वृत्तीय प्रदेश में अधिक पाए जाते हैं। क्या ये बात सही है? विषुवत वृत्तीय जो प्रदेश है, क्या यहाँ पर इस प्रकार के प्राणी ज्यादा पाए जाते हैं? तो नहीं भाई, गलत है। तो फिर बाघ सिंह जैसे मांसाहारी प्राणी जो है ना, ये घास के प्रदेशों में बड़ी संख्या में पाए जाते हैं, ठीक है। विषु विषुवत वृत्तीय प्रदेशों में नहीं बल्कि घास के प्रदेशों में पाए जाते हैं, ग्रासलैंड्स में पाए जाते हैं, समझे। आओ चलते हैं आगे। देखो यहाँ पे प्रश्न नंबर एक होता है समाप्त। अब हम यहाँ पे बात करेंगे प्रश्न नंबर दो की। तो इसमें हमें क्या करना है, भौगोलिक कारण लिखना है प्यारे बच्चों। आइए अब भौगोलिक कारण लिखते हैं। मतलब यहाँ पर ना जो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं उनको पढ़िए और बताइए कि इसके पीछे का कारण क्या है, भौगोलिक कारण बताइएगा। तो देखो बच्चों, दिया क्या है प्रश्न नंबर दो का पहला सवाल आप लोगों के सामने कि मॉनसूनी प्रदेश में लोग मुख्यतः कृषि व्यवसाय करते हैं। बताइए इसके पीछे का कारण क्या है कि यहाँ के जो लोग हैं वो मुख्यतः एग्रीकल्चर वाला काम ही क्यों करते, दूसरा कोई काम क्यों नहीं करते। आओ देखते हैं इसके पीछे का कारण क्या है। तो देखो बच्चों, इसका उत्तर क्या होगा, तो ये होगा, मॉनसूनी प्रदेश में लोग मुख्यतः कृषि व्यवसाय करते हैं। क्यों करते हैं? क्योंकि यहाँ का भौगोलिक स्थान, मौसम और जलवायु किसानों के लिए अत्यंत उपयुक्त है, ठीक है। इन क्षेत्रों में मॉनसूनी वर्षा का समय सही होता है, जिससे फसलों को पर्याप्त पानी भी प्राप्त होता है। भूमि भी यहाँ की क्या है, उपयुक्त है, इसीलिए फसलों की अच्छी पैदावार होती है। समझ में आया क्या क्या? देखो यहाँ का जो भौगोलिक स्थान, मौसम है, ये सब कुछ हमारी फसलों के मतलब जैसा उनको चाहिए वातावरण, जैसे पानी चाहिए, सब कुछ यहाँ पे अच्छे से अवेलेबल होता है। इसीलिए मानसूनी प्रदेश के जो लोग हैं वो ज्यादातर केसेस में क्या करते हैं, तो खेती ही करते हैं। अगला सवाल देखेंगे हम इधर, ये लीजिए अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। इसमें क्या लिखा हुआ है कि विषुवत वृत्तीय वनों में ऊंचे वृक्ष पाए जाते हैं। क्यों ऊंचे वृक्ष पाए जाते हैं, इसके पीछे का कारण बताओ। आप देखते हैं, देखो हम ये लिखेंगे इसका उत्तर, इसका उत्तर देखो यहाँ से, विषुवत वृत्तीय वनों में वृक्ष, ऊंचे वृक्ष पाए जाते हैं क्योंकि, क्यों इन क्षेत्रों में विशेष भौगोलिक तत्व होते हैं जो ऊंचे वृक्षों के विकास का, विकास को समर्थन करते हैं, ठीक है। इन क्षेत्रों की विशेषता यह है कि यहाँ की जलवायु और मौसम, मौसम वृक्षों के पूरे विकास के लिए क्या है, उपयुक्त है। यहाँ की जैसे जलवायु है या फिर मौसम है, ये हमारे वृक्षों के विकास के लिए पूरा उनका विकास हो पाता है यहाँ पर इस वाले एरिया में, ठीक है।
और विषुवत वृत्तीय क्षेत्रों में उच्च और स्थायी तापमान होता है, जिससे वृक्षों को अच्छी गति से अपने विकासीय स्थिति तक पहुँचने में मदद मिलती है। यहाँ के उच्च और सामान्य वर्षा से भी वृक्षों को पर्याप्त पानी प्राप्त होता है, जिससे वे स्वस्थ बने रहते हैं। इसके अलावा विषुवत वृत्तीय क्षेत्रों की भूमि भी उच्च गुणवत्ता वाली होती है, जो वृक्षों के समृद्धि के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। ठीक है, समझ में आया प्यारे बच्चों? तो ये है इसका उत्तर, आप लोग लिख लेना। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल आपके सामने ये रहा, इसमें क्या लिखा हुआ है, पढ़ेंगे कि टुंड्रा प्रदेश में वनस्पति जीवन अल्पकालीन होता है। चलिए बताइए, जो हमारा टुंड्रा रीजन है, हम लोगों ने अलग अलग रीजन पढ़े थे ना, उसी में से एक टुंड्रा रीजन भी आता है। तो टुंड्रा रीजन में जो वनस्पति है, है ना, उनका जीवन कैसा होता है, अल्पकालीन, बहुत ही कम समय का होता है। बताओ भाई इसके पीछे का कारण क्या है कि वो अल्प समय का होता है। तो आओ मैं इसके पीछे का आपको कारण बताती हूँ। तो देखो ये है, यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है कि टुंड्रा प्रदेश में वनस्पति जीवन अल्पकालीन होता है क्योंकि इस क्षेत्र की विशेष भौगोलिक स्थिति और मौसम वन्य जीवों के लिए स्थायी निवास की अनुमति नहीं देती है। टुंड्रा क्षेत्रों की विशेषता यह है कि यहाँ का तापमान अधिकांश अधिकांश समय ठंडा रहता है, जिसके कारण वन्य जीवों के लिए जीवन अत्यंत कठिन हो जाता है, समझे। तो इस क्षेत्र की जलवायु भी शीतल और जमीन फ्रोजन रहती है, बहुत ज्यादा ठंडी रहती है, जिससे पौधों के विकास के लिए उपयुक्त माध्यम नहीं मिलता है, इसीलिए वो अल्पकालीन होते हैं। जैसे गर्मी आएगा ना, ठीक है, थोड़ा बहुत गर्मी आएगा, वैसे तो गर्मी ज्यादा आती नहीं है, लेकिन थोड़ा बहुत आएगा तो वो उगने की कोशिश करेंगे, तब तक ठंडी आकर के उधर पूरा सब काम तमाम कर देगा, है ना, वहां पे ज्यादा ठंडी ही पड़ती रहती है। तो यहाँ पर आपका प्रश्न नंबर दो होता है समाप्त। अब हम यहाँ पर बात करेंगे प्रश्न नंबर तीन की। तो देखिएगा इसमें क्या लिखा हुआ है कि निम्न प्रश्नों के उत्तर लिखो। पहला प्रश्न है कि टैगा प्रदेश का विस्तार किन अक्षांशों के बीच है। आपको ये बताना है कि जो टैगा प्रदेश है ना, इसका विस्तार किन अक्षांशों के बीच है, क्या आप जानते हैं? तो देखिए हम लोगों ने पढ़ा था कि ये 55 डिग्री उत्तर से लेकर के पैंसठ डिग्री उत्तरी अक्षांशों के बीच में है इसका विस्तार, है ना। तो देखो यहाँ पे इसका उत्तर लिखा हुआ है, मैं आपको बताती हूँ प्यारे बच्चों। देखिएगा इधर क्या लिखा हुआ है, एक मिनट, इसका जो कलर है ना वो मैं बदलू पहले, ठीक है, तब जाके इसमें चेंजेस हो पाएंगे, क्योंकि पीडीएफ में थोड़ा सा मिस्टेक हो गया। देखो यहाँ पर क्या है, टैगा प्रदेश का विस्तार लगभग 55 डिग्री, इसको काट देना, ठीक है, मैं ना ये व्हाइट कलर से इसको पूरा यहाँ से हटाई देती हूँ। क्या लिखोगे, 55 डिग्री उत्तर से पैंसठ डिग्री, ठीक है, यहाँ पे लिखना पैंसठ डिग्री, ठीक है, उत्तरी अक्षांशों के बीच है, यहाँ पे ना उत्तरी लिख लेना, आपको बता देती हूँ मैं, आप ऐसे करके लिख लीजिएगा, ठीक है ना। देखो यहाँ पे क्या लिखोगे कि पैंसठ डिग्री, इधर उत्तरी लिख लेना, उत्तरी अक्षांशों के बीच है, ठीक है। क्या लिखोगे एक बार फिर से मैं पढ़ करके बताती हूँ, सुनो। टैगा प्रदेश का विस्तार लगभग 55 डिग्री उत्तर से 65 डिग्री उत्तरी अक्षांशों के बीच है, ठीक है, क्लियर। आइए चलते हैं आगे। अगला सवाल यहाँ पर हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर टू। इसमें क्या लिखा हुआ है कि सूडान प्रदेश में किन्हीं सूडान प्रदेश में किन्हीं तीन शाकाहारी प्राणियों के नाम बताओ तथा उनके स्व संरक्षण के लिए प्रकृति ने कौन सी व्यवस्था की है। तो आइए हम तीन प्राणियों के नाम देख लेते हैं फटाफट से। तो कौन कौन से नाम यहाँ पर आएंगे? सबसे पहला आप लोगों का आ जाएगा जीराफ। देखो यहाँ पे गायराफ लिखा है, इसको आप ठीक कर लेना, ठीक है, ये थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है। क्या लिखोगे? जीराफ लिख लेना, ऐसे करके जिराफ आप जानते हो ना, ओहो आओ भाई, हिंदी में जिराफ लिख लीजिएगा, ठीक है, मैंने बता दिया, आप लिख लेना। तो क्या लिखा है? जिराफ। देखो जिराफ क्या है, एक लंबे गर्दन वाला जान, जानवर है जो उच्च झाड़ियों से पत्तियां खा सकता है, जैसे जिराफ है, ठीक है। अब मान लो उसको खाना खाना है तो कैसे खाएगा, उसकी अगर लंबी गर्दन है तब जाके वो वृक्षों की जो पत्तियां हैं उनको खा लेगा आसानी से, ठीक है। तो पहला जिराफ हो गया। दूसरा कौन है? एलिफेंट यानी कि हाथी। तो हाथी भी कैसा होता है, ये एक शाकाहारी प्राणी है, है ना। और वन्य जीवों, वन्य जीवी क्षेत्रों में आपको इसे अक्सर घास पत्तियां और फलों को खाते हुए देखा होगा, है ना, तो आपने देखा ही होगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या लिखा है, हाथी भी शाकाहारी होता है और वन्य जीवी क्षेत्रों में आपको इसे, यहाँ पे आपने लिख लीजिएगा, ठीक है। आप सोचेंगे कितने सारे मिस्टेक है, लेकिन ऐसा नहीं है, हर जगह नहीं होता, बस यहाँ पर आपने इधर कर लेना, ठीक है, आपने देखा होगा। इसको मैं यहाँ से पहले गायब करूं फिर इधर ना बना देती हूँ, काम खत्म। ये जो पीडीएफ है ना वो मैं आप लोगों को दूंगी करेक्शन करवा के, ठीक है। यहाँ पर आप आपने लिख लीजिएगा, आपने, ठीक है। तो क्षेत्रों में आपने इसे अक्सर घास पत्तियां और फलों को खाते हुए देखा होगा। अगला यहाँ पर प्राणी कौन है भाई, वो है हमारा हिप्पोपोटामस। तो हिप्पोपोटामस भी आमतौर पर घास और वन्य जीवी पौधों को खाने वाला एक बड़ा जलचर प्राणी है, ठीक है। तो ये इसका सही उत्तर है, आप देख लो अच्छे से। फिर हम चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न ये है कि मानसूनी प्रदेश की विशेषताएं कौन सी हैं, जो जो मानसूनी प्रदेश है उनकी विशेषताएं कौन कौन सी हैं वो आप लोगों को यहाँ पर बताना है। तो चलिए हम शुरू करते हैं। ये क्वेश्चन का आंसर थोड़ा सा बड़ा है बट don't worry, मैं एक्सप्लेन करूंगी। क्या लिखा है देखो, मानसूनी प्रदेश जिसे आमतौर पर मानसूनी भू क्षेत्र भी कहा जाता है, वह वह एक क्षेत्र है जो भारत में मानसूनी वर्षा के क्षेत्रों को संदर्भित करता है। इसमें अधिकांश अधिकांश वर्षा ग्रीष्म ऋतु के दौरान होती है और यह विशेष रूप से भारतीय उपमहाद्वीप के उत्तर पश्चिम भागों में पाई जाती है, ठीक है। मानसूनी प्रदेश की कुछ विशेषताएं निम्नलिखित होती हैं, जैसे कि पहला देखिएगा, वर्षा का समय। मानसूनी प्रदेश में वर्षा का समय मुख्यतः ग्रीष्म ऋतु के दौरान होता है, जिसमें जलवायु शीतल और बर्फीला होता है। यहाँ वर्षा जुलाई से सितंबर के सितंबर तक होती है, ठीक है। अगला देखिएगा बारिश की मात्रा। ये तो हमने वर्षा का समय देखा, अब बारिश की मात्रा देख लेते हैं कि कैसी होती है यहाँ पे बारिश, आ, मतलब बारिश का क्वांटिटी कितना होता है। तो मानसूनी प्रदेश में अधिकांशतः वर्षा होती है, अधिकांश वर्षा होती है और इस क्षेत्र में अच्छी बारिश की मात्रा है जो खेती के लिए फायदेमंद है, है ना, इसीलिए यहाँ के लोग ज्यादा खेती का काम करते हैं।
अनियमितता। तो देखिएगा मानसूनी प्रदेश में वर्षा का प्रदान अनियमित, वर्षा का प्रदान अनियमित हो सकता है, जिससे किसानों को समस्याएँ हो सकती हैं। देखो यहाँ पर क्या है, मानसूनी प्रदेश में वर्षा का यहाँ पे प्रदान नहीं आएगा, ठीक है, वर्षा का यहाँ पे मैं इसको हटाऊं पहले, रुको अ, अ, मैं ना पहले इसको मिटाती हूँ, रुकिए, ठीक, क्या आएगा, मानसूनी प्रदेशों में वर्षा का अनियमितता है ना, वर्षा का समय यहाँ पे आप लिखो तो ज्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है, क्योंकि उसका समय ही तो अनियमित होगा। हम्म, हम्म, हाँ यहाँ पे समय लिख लो, ठीक है ना, आप देख लीजिएगा, वैसे आपकी किताब में भी कुछ लिखा ही होगा, ठीक है, मेरे ख्याल से तो यहाँ पे समय आना चाहिए, राइट, कि वर्षा का समय अनियमित हो सकता है, है ना, वर्षा का ही समय यहाँ पे अनियमित हो सकता है, या फिर उसकी क्वांटिटी यानी कि मात्रा, तो मात्रा वाला तो हमने ऊपर ले लिया था ना, तो वही यहाँ पे समय ही आएगा, मैं ठीक कर देती हूँ, समय, ठीक है, देख लो, राइट। तो कहाँ पर थे हम, यहाँ पर मानसूनी प्रदेश में वर्षा का समय अनियमित हो सकता है, जिससे किसानों को समस्याएँ हो सकती हैं। अगला यहाँ पर है गर्मी और शीतकालीन ऋतु, देखो कैसी होती है। इस क्षेत्र में ग्रीष्म ऋतु में जलवायु गर्म और उमस होता है, जबकि शीतकालीन ऋतु में ठंडा और सुहावना होता है, है ना। गर्मी में काफी ज्यादा उमस होने लगती है, यहाँ पे उमस लिखना, ठीक है भाई, क्या लिखोगे यहाँ पे उमस, ये जो द है ना इसको यहाँ से काट देना, उमस बस लिख देना, है ना, उमसद होता है, नहीं उमसद, इसको काट दो, उमस होता है, ठीक है, बस यहाँ पे उमस लिखना, ओके, समझ आ रहा है कि नहीं। चलिए तो ये भी हमने देख लिया। यहाँ पे देखेंगे प्राकृतिक सौंदर्य। अब बताइए यहाँ का प्राकृतिक सौंदर्य कैसा होता है, तो मानसूनी प्रदेश का प्राकृतिक सौंदर्य भी अद्वितीय है और यहाँ के पहाड़ी इलाके और हरियाली से भरे बाग बगीचे इसे एक आकर्षक स्थान बनाते हैं। इन सभी विशेषताओं के संयुक्त रूप से मानसूनी प्रदेश किसानों और इस क्षेत्र के निवासियों के लिए महत्वपूर्ण है। इन सभी विशेषताओं के संयुक्त रूप से मानसूनी प्रदेश मानसूनी प्रदेश किसानों और इस क्षेत्र के निवासियों के लिए महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो ये था प्यारे बच्चों आप लोगों का उत्तर, देख लेना, ये थोड़ा सा बड़ा था, इसमें कहीं कहीं पे करेक्शन था तो वो मैंने ठीक करवा दिया है, ठीक है, उसकी बात नहीं है, क्योंकि ये पूरा जो क्वेश्चन है ना इसको टाइप करना पड़ता है और आप लोग भी जानते हैं कि टाइप करने में कभी-कभी मिस्टेक हो सकती है, है ना, कंप्यूटर ही है तो इसीलिए ऐसा हो चुका है। बाकी सब कुछ जो भी था मैंने ठीक करवा दिया, आप देख लेना। यहाँ पर आपका ये जो चैप्टर है प्राकृतिक प्रदेश, ये होता है समाप्त। इसका एक्सप्लेनेशन यानी कि जो इसका स्पष्टीकरण है उसका भी वीडियो मैंने अपलोड कर दिया है। इसके अलावा आप लोगों ने स्वाध्याय भी देख लिया है ना, और अगर आपको भूगोल के कोई भी चैप्टर चाहिए तो वो आप लोग प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं, ठीक। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ध्यान रखिए अपना, सभी को नमस्ते।